हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल LEARNING CAFE में। आज के वीडियो में बीपीएससी 67वीं Marksman का 12वां सेट शुरू करेंगे। सेट 11 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, या आप प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास Marksman BPSC 67वीं का नया सेट नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेट का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए 12वां सेट को शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित महाद्वीपों में किसमें प्रति व्यक्ति भूमि सर्वाधिक है? ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों आपको 2 से 3 सेकंड का समय दिया जाएगा सही उत्तर सोचने का, फिर आप वीडियो के लास्ट में कमेंट कीजिएगा आपका स्कोर 150 में से कितना रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप संसार में सर्वाधिक माध्य ऊंचाई वाला है? दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका। अगला क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वतों में पाई जाती हैं? नवीन मोड़दार पर्वत में। ऑप्शन बी होगा नवीन मोड़दार पर्वत। अगला क्वेश्चन, विश्व की सर्वाधिक लंबी पर्वत श्रृंखला है? एंडीज। एंडीज पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? दक्षिणी अमेरिका में। ऑप्शन सी हो जाएगा दक्षिणी अमेरिका में। अगला क्वेश्चन, दक्षिणी आल्प्स पर्वतमालाएं स्थित हैं? न्यूजीलैंड में स्थित है। आल्प्स पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा नहीं है? इंग्लैंड का हिस्सा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है? आल्प्स। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा आल्प्स यूरोप का एक पर्वत श्रृंखला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाइट पर्वत पाए जाते हैं। व्हाइट पर्वत कहाँ पाए जाते हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका में पाए जाते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला क्वेश्चन, भारत और म्यांमार के बीच सीमा निर्धारित करने वाले 3 पर्वत श्रेणियां हैं। बार्मीज, अराकान, योमा पर्वत चाप। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा बार्मीज, अराकान, योमा पर्वत चाप। अगला क्वेश्चन, हिमालय का विस्तार अराकान योमा जिस देश में स्थित है वह है, वह कौन सा देश है? म्यांमार है, म्यांमार में स्थित है। ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत स्थित है जर्मनी में स्थित है। ब्लैक पर्वत अवस्थित है यूएसए में स्थित है। ऑप्शन डी हो जाएगा यूएसए। ड्रॉकेन्सबर्ग पर्वत है दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका में है। ऑप्शन सी हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका में। किस महाद्वीप में एटलस पर्वत स्थित है? अफ्रीका महाद्वीप में। माउंट टिटलिस स्थित है। ऑप्शन सी हो जाएगा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पेन और फ्रांस के मध्य कौन सा पर्वत सीमा बनाता है? पिरेनीज। ऑप्शन बी होगा पिरेनीज। तिब्बत के पठार के समुद्र तल से औसत ऊंचाई है पाँच किलोमीटर। पठार पर स्थित नगर है मैड्रिड। संसार की छत किसे कहते हैं? पामीर को। पामीर को संसार की छत कहा जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? रिफ्ट घाटी का। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा रिफ्ट घाटी का। मृतक घाटी जानी जाती है इसकी किस चीज़ के लिए जानी जाती है? इसकी अत्यधिक उष्णता के लिए। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा अत्यधिक उष्णता के लिए। संयुक्त राज्य अमेरिका की डेथ वैली अवस्थित है कैलिफोर्निया राज्य में अवस्थित है। पंजशीर घाटी अवस्थित है, ये कहाँ पर अवस्थित है? अफगानिस्तान में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका में सिलिकॉन वैली अवस्थित है कैलिफोर्निया में अवस्थित है। टेलर घाटी अवस्थित है अंटार्कटिका में। ग्रेट आर्टिजन बेसिन किस देश में अवस्थित है? ऑस्ट्रेलिया में अवस्थित है। वृहत बेसिन अवस्थित है वृहत बेसिन यूएसए में अवस्थित है। अगला क्वेश्चन, राजाओं की घाटी अवस्थित है मिस्र में। राजाओं की घाटी मिस्र में अवस्थित है। अंधी घाटियां पाई जाती है कार्स्ट प्रदेश में। ऑप्शन ए हो जाएगा कार्स्ट प्रदेश में। मरुस्थल परिभाषित किया जाता है उस क्षेत्र के रूप में जहां जहां वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती हो। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा जहां वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से कम होती हो। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है सहारा मरुस्थल। संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है थार मरुस्थल। ऑप्शन सी हो जाएगा थार मरुस्थल।
तकला मकान मरुस्थल अवस्थित है। तकला मकान मरुस्थल ये चीन में अवस्थित है। ऑप्शन बी हो जाएगा चीन में। गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? मंगोलिया में स्थित है। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? थार मरुस्थल। अटाकामा रेगिस्तान कहाँ पर है? दक्षिणी अमेरिका में स्थित है। पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र है। पृथ्वी का सर्वाधिक शुष्क क्षेत्र कौन सा है? अटाकामा मरुस्थल। ऑप्शन बी हो जाएगा अटाकामा मरुस्थल। निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल है? पेटागोनियन मरुस्थल। ऑप्शन डी हो जाएगा पैटागोनियन मरुस्थल। सवाना का सर्वाधिक विस्तार है। किस देश में सर्वाधिक विस्तार है? अफ्रीका में सबसे ज़्यादा विस्तार है, अफ्रीका महाद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास मैदान कहलाता है। ये क्या कहलाता है? पंपास कहलाता है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा पंपास। निम्नलिखित में से कौन शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है? शीतोष्ण घास का मैदान कौन सा नहीं है? सवाना। सवाना जो है ये शीतोष्ण घास का मैदान नहीं है। निम्नलिखित में किस एक देश में पंपास घास के मैदान स्थित हैं? अर्जेंटीना में। संसार का सबसे बड़ा देश है। संसार का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, सबसे बड़ा देश चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है? Argentina, Bharat, Australia, Brazil. Option C सही उत्तर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा देश क्षेत्रफल में भारत से बड़ा नहीं है? फ्रांस। फ्रांस जो है क्षेत्रफल में भारत से बड़ा नहीं है। दक्षिण एशिया के निम्न देशों में से क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सबसे छोटा है? मालदीव। इनमें से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? बांग्लादेश। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, बांग्लादेश। निम्न देशों में से किस एक की सीमा कैस्पियन सागर से नहीं लगी है? आर्मेनिया की। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, आर्मेनिया। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किन के साथ इजराइल की साझी सीमाएं हैं? इजराइल की साझी सीमाएं किसके साथ है? लेबनान, सीरिया, जॉर्डन और मिस्र के साथ। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन चीन का सीमावर्ती नहीं है? बुल्गारिया। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, बुल्गारिया चीन का सीमावर्ती नहीं है।
हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंग हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंग कौन से हैं? सोमालिया, इथियोपिया तथा जिबूती। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, सोमालिया, इथियोपिया तथा जिबूती। अफ्रीका की सींग में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है? सूडान को। निम्नलिखित में से कौन सा बाल्कन देश नहीं है? ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया जो है ये बाल्कन देश नहीं है। निम्नलिखित देशों में से कौन सा लिथुआनिया का सीमावर्ती नहीं है? यूक्रेन। यूक्रेन जो है लिथुआनिया का सीमावर्ती नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे ओशिनिया के नाम से अभिहित देशों के भौगोलिक समूह में सम्मिलित नहीं किया जाता है? इंडोनेशिया को। ऑप्शन ए हो जाएगा इंडोनेशिया। दोस्तों अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन स्कैंडिनेवियन देशों के भौगोलिक समूह में शामिल नहीं है? डेनमार्क। डेनमार्क जो है स्कैंडिनेवियन देशों के भौगोलिक समूह में शामिल नहीं है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा डेनमार्क। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित देशों में से अफगानिस्तान के साथ किस देश की सीमा नहीं मिलती है? रूस की। रूस की सीमा जो है अफगानिस्तान के साथ नहीं मिलती है। भारत और चीन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन से समूह में दिए गए देश म्यांमार के सीमावर्ती हैं? थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश। निम्नलिखित में कौन सा देश भौगोलिक रूप से अमेरिका में स्थित होने पर भी राजनीतिक दृष्टि से यूरोप का भाग है? ग्रीनलैंड। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा ग्रीनलैंड। निम्नलिखित देशों में से कौन सा स्थल अवरुद्ध देश नहीं है? लाइबेरिया। ऑप्शन बी हो जाएगा लाइबेरिया। निम्नलिखित में से कौन एक अफ्रीका का स्थलरुद्ध देश है? Chad. Option B right answer हो जाएगा चाड। दक्षिण पूर्व एशिया में निम्न में स्थल अवरुद्ध देश है केवल केवल लाओस है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा लाओस। निम्न देशों में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश है? बोलीविया। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा बोलीविया। निम्नलिखित महाद्वीपों में से किसमें स्थलरुद्ध देश नहीं है? उत्तरी अमेरिका। जिम्बाब्वे पहले जाना जाता था दक्षिणी रोडेशिया के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा दक्षिणी रोडेशिया। अगला क्वेश्चन, रियो ग्रांडे नदी सीमा बनाती है? मेक्सिको एवं संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच सीमा बनाती है।
निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया और उगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? विक्टोरिया। मैकमोहन लाइन क्या है? मैकमोहन लाइन भारत चीन की सीमा को कहते हैं। अड़तीसवीं समानांतर सीमा रेखा निम्नलिखित में से किन दो देशों को विभाजित करती है? उत्तरी कोरिया एवं दक्षिणी कोरिया को विभाजित करती है। उत्तर कोरिया तथा दक्षिण कोरिया की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश। ऑप्शन सी हो जाएगा अड़तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश। मैगिनॉट मैगिनॉट रेखा थी, यह कौन सी रेखा थी? फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा। ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रांस और जर्मनी के बीच की सीमा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर आपको गलत को चुनना है। तो पहला देखिए ऑप्शन है स्लोवेनिया ब्रातिस्लावा, ये गलत है तो गलत को ही चुनना है, तो ऑप्शन से ए सही उत्तर हो जाएगा। स्लोवेनिया की राजधानी जो है बलूस बलूसलावा नहीं है, स्लोवेनिया की राजधानी ल्यूब ल्यूब्लियाना है। स्लोवेनिया की राजधानी जो है ल्यूब्लियाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, म्यांमार की नई प्रशासनिक राजधानी कौन सी है? न्यू पीता। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा न्यू पीता। नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर भी आपको गलत को चुनना है। तो ऑप्शन सी निकारागुआ बोलमोपान, और ये गलत हो जाएगा। निकारागुआ की राजधानी मनागुआ है, मनागुआ, निकारागुआ की राजधानी मनागुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेरू की राजधानी है, पेरू की राजधानी कहाँ है? लीमा है। वियना किस देश की राजधानी है? वियना जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी है। निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर भी आपको गलत को ही चुनना है। उत्तरी कोरिया सियोल, ये गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। उत्तरी कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? जापान क्योटो, ये गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। जापान की राजधानी टोक्यो है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? नाइजीरिया रबात, ऑप्शन डी गलत हो जाएगा, तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, क्योंकि ये मैच नहीं खाता, गलत है। नाइजीरिया की राजधानी जो है अबूजा है।
निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर भी आपको गलत को ही चुनना है। ओस्लो, ओस्लो जर्मनी, ये राइट आंसर हो जाएगा। ओस्लो जो है ये नॉर्वे की राजधानी है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? Bishkek Tajikistan, option B right answer हो जाएगा। बिश्केक किर्गिज किर्गिजस्तान की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? तो यहाँ पर आपको सही को चुनना है, कौन सा युग्म है जो सुमेलित है? लेबनान बेरूत, राइट आंसर हो जाएगा, ये सही है, लेबनान बेरूत। निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? चीन शंघाई, ये गलत है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चीन की राजधानी बीजिंग है। निम्नलिखित में कौन सा सुमेलित नहीं है? Ethiopia Lusaka, option C right answer हो जाएगा इथियोपिया। इथियोपिया की जो राजधानी है अदीस अबाबा है। निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है? क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड, ये राइट आंसर हो जाएगा। क्राइस्ट चर्च जो है ये न्यूजीलैंड का ही एक शहर है, न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है। निम्नलिखित में से कौन एक राष्ट्रीय राजधानी नहीं है? कौन सा है जो राष्ट्रीय राजधानी नहीं है? न्यूयॉर्क। निम्नलिखित में से कौन सा शहर किसी देश की राजधानी नहीं है? सिडनी, सिडनी किसी भी देश की राजधानी नहीं है। हेलसिंकी राजधानी है, हेलसिंकी किस देश की राजधानी है? फिनलैंड की, फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। निम्नलिखित में से किसका सुमेल नहीं है? फिनलैंड ओस्लो, ये राइट आंसर हो जाएगा। फिनलैंड की राजधानी ओस्लो नहीं है, हेलसिंकी है। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? स्विट्जरलैंड बर्न, राइट आंसर हो जाएगा, स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है। अलास्का निम्नलिखित में से किस देश का हिस्सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका का हिस्सा है। निम्नलिखित नगरों में कौन से एक में दक्षिण अफ्रीका की पार्लियामेंट स्थित है? केपटाउन में स्थित है। अगला क्वेश्चन, कंधार स्थित है? दक्षिण अफगानिस्तान में स्थित है। निम्न में निम्न में से कौन सबसे अधिक ऊंचे स्थल पर बसा है? Lhasa, option C right answer हो जाएगा, लहासा। निम्नलिखित में से कौन सा देश आर्कटिक वृत्त के दक्षिण में पाया जाता है?
आइसलैंड। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा आइसलैंड। सन सिटी अवस्थित है। सन सिटी दक्षिण अफ्रीका में अवस्थित है। कांटो मैदान जिस देश में है वह कौन सा देश है? कांटो मैदान जापान में स्थित है। मेक्सिको देश स्थित है। उत्तर अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा उत्तर अमेरिका महाद्वीप। कांसो स्थित है अफ्रीका में स्थित है। कांगो, कांगो जो है अफ्रीका में स्थित है। निम्नलिखित में से किस एक में माल्टा अवस्थित है? भूमध्य सागर में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य रात्रि का सूर्य दिखाई देता है। उत्तरी ध्रुव पर दिखाई देता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? दक्षिणी अमेरिका पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन धूम्रनगर के नाम से जाना जाता है? शिकागो। शिकागो जो है धूम्रनगर के नाम से जाना जाता है। पूर्वी समुद्र की स्वामिनी का नाम है श्रीलंका। श्रीलंका को पूर्वी समुद्र की स्वामिनी कहा जाता है। दक्षिण अमेरिका का वह कौन सा नगर है जो अपनी चौड़ी सड़कों के कारण अमेरिका का पेरिस कहलाता है? ब्यूनस आयर्स। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा ब्यूनस आयर्स। संयुक्त राज्य अमेरिका के किस राज्य को ब्लू ग्रास स्टेट भी कहा जाता है? केनटुकी को। ऑप्शन बी हो जाएगा केनटुकी। टर्की का कौन सा नगर पश्चिम का द्वार कहलाता है? Istanbul. Option C right answer हो जाएगा इस्तांबुल। किस देश को श्वेत हाथी की भूमि कहा जाता है? थाईलैंड को। सूर्योदय का देश के नाम से कौन देश प्रसिद्ध है? जापान। जापान जो है सूर्योदय के नाम से प्रसिद्ध है। निम्न देशों में से किसे झीलों की वाटिका कहा जाता है? फिनलैंड को। फिनलैंड को झीलों की वाटिका कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा नग शहर शहरों का शहर कहलाता है? वेनिस। पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है लगभग दो तिहाई। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा दो तिहाई, टू बाई थर्ड भाग। अगला क्वेश्चन, समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान है? उत्तरी ध्रुव।
डेटम रेखा क्या है? डेटम रेखा समुद्र तल की क्षैतिज रेखा जिससे ऊंचाई तथा गहराई की माप होती है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। हमारे जल डम हमारे जल मद हमारे जलमंडल का सबसे बड़ा भाग है प्रशांत महासागर। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, प्रशांत महासागर। 90 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है। भूमि में गुरुत्वाकर्षण जल किस तनाव पर रहता है? वन बाई थर्ड एटमॉस्फेयर से कम पर। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, वन बाई थर्ड एटमॉस्फेयर से कम पर रहता है। टर्की के ऊपर में है, टर्की के ऊपर में कैस्पियन सागर है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, कैस्पियन सागर। आंतरिक सागर है, आंतरिक सागर कैस्पियन सागर। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, कैस्पियन सागर। जिस महासागर से गारगैसो संबंधित है वह कौन सा है? उत्तरी अटलांटिक है। इटली, सिसिली, सर्डिनिया एवं कोर्सिका से घिरे सागर का नाम है टेरहेनियन सागर। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, टेरहेनियन सागर। निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश की सीमा भूमध्य सागर से नहीं मिलती है? चाड की सीमा। ऑप्शन बी हो जाएगा चाड। अगला क्वेश्चन, अगुलहास धारा चलती है? हिंद महासागर में चलती है। उत्तरी अटलांटिक प्रवाह द्वारा सर्वाधिक लाभान्वित होने वाला देश कौन सा है? नॉर्वे। निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अटलांटिक महासागर की शीतल धारा है? बेंगुला धारा। कौन सी धारा दक्षिण अटलांटिक महासागर में धाराओं के एक पूर्ण वृत्त के निर्माण में योगदान नहीं देती है? कनारी। जो महासागरीय धारा शेष तीन से भिन्न है वह कौन सा है? पेरुवियन धारा। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, पेरुवियन। निम्नलिखित में से कौन सी शीत धारा है? पेरुवियन। पेरुवियन धारा जो है ये शीत धारा है। गल्फ स्ट्रीम है, गल्फ स्ट्रीम एक महासागरीय धारा है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। सागरीय लवणता का मुख्य स्रोत है भूमि है। सागरीय लवणता का सागरीय लवणता का सबसे मुख्य स्रोत भूमि है। अगला क्वेश्चन, सागरीय जल की लवणता में किसका अधिकतम योगदान है? सोडियम क्लोराइड का। विश्व में सबसे अधिक लवणीय सागर या झील है कौन सा है? लेक वान, वान झील है, लेक वान। समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो ऐसे में क्या होता है? तो ऐसे में लवण लवणता बढ़ती है किंतु गहराई कम होती है। ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। ग्रेट साल्ट झील कहाँ स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। अरब सागर के पानी का औसतन खारापन है 35 पीपीटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के कारण है गुरुत्वाकर्षण, अभिकेंद्रीय बल तथा अपकेंद्रीय बल से। ऑप्शन डी हो जाएगा। अप्रत्यक्ष उच्च ज्वार उत्पन्न होने का कारण है पृथ्वी का अपकेंद्रीय बल। वृहत ज्वार आता है जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं तब वृहद ज्वार आता है। महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे होती हैं? चंद्रमा से। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा, चंद्रमा से। विश्व का सबसे गहरा समुद्री गर्त कौन सा है? चैलेंजर है। ऑप्शन बी हो जाएगा चैलेंजर। निम्नलिखित महासागरों में से किस एक में डायामेंटिया निम्नलिखित महासागरों में निम्नलिखित महासागरों में से किस एक में डायामेंटिना परिखा स्थित है? हिंद महासागर में स्थित है। अगला क्वेश्चन, अफवाह क्षेत्र की दृष्टि से जो विश्व की सबसे लंबी नदी है वह कौन सा है? अमेजन नदी। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी है? अमेजन नदी। दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी कौन सा है? अमेजन, अमेजन नदी। निम्नलिखित में से कौन सा देश नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता है? कौन सा देश है जो नील नदी द्वारा अपवाहित नहीं होता है? चाड।
अगला क्वेश्चन, एशिया की निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण को प्रवाहित होती है? कौन सी नदी है जो दक्षिण को प्रवाहित होती है? सालविन नदी, ऑप्शन डी हो जाएगा सालविन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर और आमू नदियां गिरती हैं, ये किस सागर में गिरती है? अराल सागर में, ऑप्शन डी हो जाएगा अराल सागर। काला सागर में गिरने वाली नदी द्वय है, नीपर डेन्यूब, ऑप्शन सी हो जाएगा नीपर डेन्यूब। वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? वोल्गा नदी कैस्पियन सागर में गिरती है, ऑप्शन बी हो जाएगा कैस्पियन सागर। दोस्तों आज के वीडियो में बारहवां सेट कंप्लीट हो गया। यहाँ पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।